Now we will learn how can ICT enrich early childhood learning environment. देखिए, हमने पहले ये देखा कि अगर हम प्रोलॉन्ग यूज़ करते हैं टेक्नोलॉजी का या इनअप्रोप्रिएट यूज़ करते हैं तो उससे हमारे बच्चों को नुकसान भी उठाना पड़ता है। लेकिन दूसरी तरफ चूँकि टेक्नोलॉजी ने बहुत कुछ ऐड किया है और बहुत बड़ा रेवोल्यूशन है, तो अगर हम अपने बच्चों को इससे इंटरेक्ट नहीं करवाते तब भी उनका बड़ा नुकसान है। हम कुछ फ़ायदों की तरफ की भी बात करेंगे। देखिए, it supports children's cognitive and emotional development and the development of social and cooperative skills. तो हमने ये कहा कि कुछ अच्छी जो एक्टिविटीज़ हैं, कुछ अच्छे ऐप्स हैं, कुछ अच्छी गेम्स हैं, अगर उन पे बच्चे काम करेंगे तो उनकी सोशल स्किल भी डेवलप होती हैं, क्योंकि वो अपने मैसेजेस और अपना काम और अपनी क्रिएटिविटी दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं, वहाँ से फीडबैक ले सकते हैं। इससे उनको कोऑपरेशन का भी पता चलता है। It assists in the emergence of early literacy and mathematical thinking. अब ये भी देखिए कि चूँकि हमने जैसे अर्ज़ किया कि बहुत सी ऐसी गेम्स हैं जो मैथमेटिक्स या साइंस पे जब बच्चे खेलते हैं तो उनकी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ बढ़ती हैं, क्योंकि फिर भी निस्बतन उनकी स्पीड थोड़ी तेज़ है और उनको जल्दी जल्दी सोचने की आदत पड़ती है। और साथ में जैसे हमने अर्ज़ किया कि नॉर्मल क्लासरूम के अंदर हम इतनी जल्दी फीडबैक नहीं दे सकते, तो अब टेक्नोलॉजी में ये फ़ायदा है कि ये फौरी तौर पर जब जैसे ही करेक्ट आंसर होगा ये बच्चे को इन्फॉर्म करेगी, वो नेक्स्ट लेवल पे आएगा, फिर नेक्स्ट लेवल पे आएगा, तो उसको रीइंफोर्समेंट मिलती है, जिससे बच्चे के अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है। Level the playing field for children with special learning needs. अब जैसे हमने अर्ज़ किया सारे बच्चे एक जैसे तो नहीं होते, लेकिन क्लासरूम के अंदर ये होता है कि सबको एक जैसा ही लेसन दिया जाता है, एक जैसा पढ़ाया जाता है और एक दफ़ा ही उनका टेस्ट लिया जाता है, तो कुछ बच्चे पीछे भी रह सकते हैं, कुछ कमज़ोर भी रह जाते हैं। लेकिन टेक्नोलॉजी का ये फ़ायदा है कि ये हमें इंडिविजुअलाइज लर्निंग का मौका देती है, जिसका मतलब है कि अगर एक बच्चे की पेस तेज़ है, वो तेज़ी से सीखता है तो वो सीखे, उसको कोई नहीं रोक रहा, वो आगे से आगे चला जाए। लेकिन एक बच्चा अगर कमज़ोर है तो वो जितनी दफ़ा मर्ज़ी रिपीट कर सकता है अपनी चीज़ों को, आहिस्ता से सीख सकता है, यानी अपनी पेस पे चल सकता है। तो इस तरह से हम किसी को मजबूर नहीं करते कि वो दूसरों के साथ चले, और अगर कहीं उसकी कोई डेफिशिएंसी है तो उसको वो रिमूव कर सकता है। Then it enhances and strengthen the relationship between children and adults. अब बच्चे जब वालिदैन की या बड़ों की रहनुमाई में टेक्नोलॉजी से इंटरेक्ट करते हैं तो वो उनके भी बिहेवियर्स को जांच रहे होते हैं, उनकी स्किल्स सीख रहे हैं, उन, उनका नॉलेज सीख रहे हैं, और फिर अच्छा क्या है बुरा क्या है, ये सारी चीज़ें वो सीख रहे होते हैं। It gives adults new ways to gain insight into children's thinking or their interests, therapy providing opportunities to better support and scaffold. देखिए, होता यह है कि जो हमारे वालिदैन हैं या असातिज़ा हैं, वो भी बच्चों की कॉग्निटिव एबिलिटीज़ को समझ पाते हैं जब वो टेक्नोलॉजी के साथ इंटरेक्ट करते हैं। वो कहाँ पे कमज़ोर हैं, कौन सी चीज़ें उनको मज़ीद आनी चाहिए, कहाँ पे उनको उनकी गाइडेंस देनी है। स्कैफोल्डिंग का मतलब होता है कि आप स्टेप बाय स्टेप बच्चे को कुछ सिखा रहे हैं, तो आप टेक्नोलॉजी के ज़रिए बेहतरीन स्कैफोल्डिंग कर सकते हैं क्योंकि ये स्टेजेस में काम करने में ज़्यादा आसानी रखती है। हम समझते हैं कि अगर वालिदैन का या असातिज़ा का तआवुन हो तो बच्चों को टेक्नोलॉजी के थ्रू बड़ा अच्छा लर्न करने में मदद कर सकते हैं। It facilitates the emergence of new literacies और मल्टी लिटरेसीज इन चिल्ड्रन। तो देखिए, आज का दौर ऐसा है कि एक वक्त में बहुत कुछ सीखना पड़ रहा है, तो कोई अब एक लिटरेसी नहीं बल्कि मल्टी लिटरेसीज हैं, यानी कंप्यूटर की स्किल भी एक साथ भी सीख रहे हैं, साथ में मैथमेटिक्स के कॉन्सेप्ट भी सीख रहे हैं। लैंग्वेज को लिखना, बोलना और फिर कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट करना, उसको समझना, उसको लिसन करना। So there are number of skills which involve in a single activity. तो कोई टेक्नोलॉजी पे एक एक्टिविटी होगी तो बच्चे को उसके लिए बहुत सी स्किल सीखनी पड़ेंगी। तो अब पहले की तरह हम किसी एक स्किल पे बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट नहीं करते, बल्कि हम समझते हैं कि और भी बहुत सी चीज़ें हैं जिसको उसी वक्त में सीखना है।